खुद का अस्तित्व बनाने में वक्त अलकता है, लेकिन एक बार अस्तित्व बन जाने के बाद नजारा देखने लायक होता है। जलने फुलने से कुछ ने वह गतोस्त, तरक्की खुद बता देगी कि कौन कितने पानी में है। कोई तुम्हारी personality नहीं देखेगा, कोई तुम्हारा emotions दुख दर्थ नहीं समझेगा, बस पूछेगा तो इतना ही पूछेगा, कमाते कितने हाँ, नसीब के आगे जुगोंगा नहीं, ठक कर बैठाओं, मगर रुखोंगा नहीं, तारीप से तो दीन अच्छे बनते हैं, लेक जिन्दगी में अगर फैसला ले लिया है, तो फिर पलट कर मत देखना, क्योंकि पलट कर देखने वाले कभी भी इतिहास नहीं रचते, अगर आप बार बार आसफल हो रहे हो, तो मेहनत करने के तरीके बदलो, अपने लच्छ और इरादे नहीं, अगर लाइफ में कुछ अ बहुत समय है, वह इंसान कभी सफल नहीं हो सकता, जो रास्ते पर नहीं, बलकि रास्तों पर आने वाले दिक्कतों के बारे में जादा सूंचता हो, समस्याएं इतनी भी ताकतवर नहीं होती, जितना हम उसे मान लेते हैं, अगर जिन्दगी में निखरना है, तो संघर्स कर करना ही पड़ेगा, चाहे आप राजा ही क्यों नहों, अरे कैसे हार जाओं में इन तकलीफों के आगे, मेरी तरक्की की आस में मा कब से बैठी, अगर हम अपना सपना पूरा करने के लिए महनत नहीं करेंगे, तो किसी और का सपना पूरा करने में खुद को मिटा देंगे, तो खुद की खोज में निकल, तो किसी लिए हतास है, तो चल तेरे वजूद की समय को भी तलास है, मैं हार जाओं ये बात अलग है, लेकिन मैं हार मान लो, ये हो नहीं सकता, काम्यावी आपको तब तक नहीं मिलेगी, जब तक आप इसके लायक नहीं बनोगी, अरे जन्नत से भी जादा खुछी तब मिलेगा, जब बाप की पहचान तुम्हारे नाम से होगा.